नमस्कार, VKBNews की खास, सटीक और महत्वपूर्ण पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के चलते मुंबई सहित राज्य भर में नाइट कर्फ्यू लागू है। इस वजह से हर साल दिसंबर के अंतिम सप्ताह में जिस तरह से होटल वालों का व्यवसाय चलता था, उसमें 30% से अधिक गिरावट आई है। वहीं नीट पीजी काउंसलिंग में देरी का असर स्वास्थ्य सेवाओं पर पड़ रहा है। नए वर्ष में अस्पतालों में डॉक्टरों की कमी का अंदेशा जताया जा रहा है। इसी बीच उप मुख्यमंत्री अजित पवार ने नितेश राणे का नाम लिए बिना चुटकी ली कि हम जानवरों का प्रतिनिधित्व नहीं करते। दूसरों का मजाक बनाना और जानवरों की आवाज निकालना लोगों के विश्वास के साथ धोखा है। तो उधर प्रदेश के स्कूली शिक्षा राज्य मंत्री बच्चू कड़ू ने कहा कि जलगांव में शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मचारियों को शालार्थ क्रमांक आवंटित करने में हुई अनियमितता मामले में निलंबित तत्कालीन शिक्षणाधिकारी देवीदास महाजन को बर्खास्त किया जाएगा। इसके अलावा मालेगांव बम धमाके के मुकदमे के एक गवाह ने दावा किया है कि आतंकवाद निरोधक दस्ते ने उसे इस मामले में उत्तर प्रदेश के मौजूदा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ व राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के चार नेताओं का नाम लेने के लिए धमकाया था। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
हर साल दिसंबर के अंतिम सप्ताह में जिस तरह से होटल वालों का व्यवसाय चलता था, उसमें 30 फीसदी से अधिक गिरावट आई है। कारण, कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के चलते मुंबई सहित राज्य भर में नाइट कर्फ्यू लागू है। होटल और रेस्टोरेंट वालों के मुताबिक हर साल थर्टी फर्स्ट नाइट मनाने को लेकर दूसरे राज्यों से भी लोग आते हैं, लेकिन नाइट कर्फ्यू की वजह से लोग मुंबई और सटे उपनगर में पार्टी मनाने के लिए आने से कतरा रहे हैं। नाइट कर्फ्यू की वजह से लोगों में असमंजस है, इसलिए अब लोगों ने रात नौ बजे के बाद निकलना कम कर दिया है। इससे होटल व्यवसाय पर फर्क पड़ा है। हर साल 24 दिसंबर से 1 जनवरी तक मुंबई के बाहर से लोग पार्टी मनाने आते हैं। इस बार सरकार की गाइडलाइन की वजह से लोगों ने मुंह मोड़ लिया है। अब लोग पार्टी मनाने के लिए दूसरे राज्यों में जाने की योजना बना रहे हैं, जहां पर ओमिक्रॉन को लेकर कोई प्रतिबंध लागू नहीं है। होटल वालों को उम्मीद थी कि दिसंबर के आखिरी सप्ताह अच्छा व्यवसाय होगा, लेकिन सरकार ने गाइडलाइन में रात 9 बजे से सुबह 6 बजे तक कर्फ्यू लगा दिया है। इसकी वजह से लोग अब होटलों में नहीं आ रहे हैं। लोगों में कंफ्यूजन है कि रात 9 बजे के बाद खाना खाने भी होटल में भी नहीं जा सकते हैं। इसलिए सरकार को सफाई देनी चाहिए कि रात में होटलों में खाने पर मनाही नहीं है, सिर्फ सार्वजनिक स्थलों पर घूमने के लिए निकलने वाले लोगों पर रोक लगी है।
नीट पीजी 2021 काउंसलिंग में देरी के खिलाफ रेजिडेंट डॉक्टरों का राष्ट्रव्यापी विरोध प्रदर्शन जारी है। इससे मेडिकल कॉलेज में प्रवेश में भी देरी हो रही है। हर वर्ष इस पीजी काउंसलिंग के जरिए देश को पचास हजार से अधिक डॉक्टर्स मिलते हैं। इससे मुंबई सहित राज्य को पाँच हजार डॉक्टर्स मिलते हैं, लेकिन इस वर्ष ये डॉक्टर्स नहीं मिल पाए हैं। इसलिए नीट पीजी काउंसलिंग में हो रही देरी को लेकर दिल्ली में रेजिडेंट डॉक्टरों का प्रदर्शन जारी है। मुंबई के रेजिडेंट डॉक्टर्स भले ही इसे लेकर प्रदर्शन नहीं कर रहे हो, लेकिन उनकी हालत खस्ता हो गई है। पिछले चार महीने से senior resident doctors junior resident का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन काउंसलिंग में देरी की वजह से उनके न आने से सीनियर रेजिडेंट थक गए हैं। अब उन्हें अस्पतालों में बहत्तर घंटे की ड्यूटी करनी पड़ रही है। न पढ़ाई के लिए मौका मिल पाता है और न ही आराम के लिए। दिनचर्या पूरी तरह से लड़खड़ा गई है। नीट पीजी काउंसलिंग में और देरी हुई तो नए वर्ष में अस्पतालों में डॉक्टरों की कमी हो जाएगी और स्वास्थ्य सेवा पूरी तरह से चरमरा जाएगी। Federation of resident doctors association FORDA के state board of governor doctor Akshay Yadav ने भी कहा कि आरक्षण के मामले की वजह से नीट पीजी देने वाले लाखों अभ्यर्थियों का एक साल बर्बाद हो गया है। विधानसभा सदन के भीतर और विधान भवन परिसर में विधायकों के बिगड़ते बर्ताव को लेकर चिंता व्यक्त की गई है। विधानसभा के उपाध्यक्ष नरहरि बिरबल ने सदस्यों को आचार संहिता की पुस्तिका उपलब्ध कराई और सदस्यों से अपील की कि वे अपना बर्ताव सदन की गरिमा के अनुरूप रखें। बता दें कि बीजेपी विधायक नितेश राणे द्वारा पिछले दिनों विधान भवन के मुख्य द्वार पर पर्यावरण मंत्री आदित्य ठाकरे के प्रवेश के वक्त म्याऊं म्याऊं की आवाज निकालकर किए गए अशोभनीय बर्ताव के बाद राज्य विधानमंडल के शीतकालीन अधिवेशन में नितेश राणे के निलंबन की मांग उठी थी। अजित पवार ने कहा कि राज्य के लोगों का प्रतिनिधित्व करने वाले विधायकों को विधानसभा और विधान भवन परिसर में मर्यादा बनाए रखने तथा संसदीय प्रोटोकॉल का पालन करने की जरूरत है। राज्य की 12 करोड़ आबादी का प्रतिनिधित्व करने वाले विधानसभा सदस्यों को शिष्टाचार और संसदीय प्रोटोकॉल का पालन करने की जरूरत है। समय बदल गया है, क्योंकि कार्यवाही के सीधे प्रसारण से लोगों को ये पता चल जाता है कि उनके निर्वाचित प्रतिनिधि सदन में क्या कर रहे हैं। पवार ने नितेश राणे का नाम लिए बिना चुटकी ली कि हम जानवरों का प्रतिनिधित्व नहीं करते हैं। दूसरों का मजाक बनाना और जानवरों की आवाज निकालना लोगों के विश्वास के साथ धोखा है। जलगांव में शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मचारियों को शालार्थ क्रमांक आवंटित करने में हुई अनियमितता मामले में निलंबित तत्कालीन शिक्षणाधिकारी देवीदास महाजन को बर्खास्त किया जाएगा। प्रदेश के स्कूली शिक्षा राज्य मंत्री बच्चू कड़ू ने कहा कि इस मामले की जांच नासिक विभाग के उपनिदेशक कर रहे हैं। उन्हें दो महीने में जांच पूरी करने के निर्देश दिए गए हैं। यदि दो महीने में रिपोर्ट नहीं दिया गया तो उपनिदेशक को घर भेज दिया जाएगा। कड़ू ने कहा कि राज्य के स्कूली शिक्षा विभाग में भ्रष्टाचार का कीड़ा लग गया है। इस कीड़े को समूल रूप से नष्ट किया जाएगा। लगातार इस तरह के मामले सरकार और प्रशासन की विश्वसनीयता पर सवालिया निशान लगा रहे हैं, इसीलिए इसे दूर करना जरूरी है। इसके लिए राज्य के शिक्षा आयुक्त विशाल सोलंकी की अध्यक्षता में समिति गठित की जाएगी। इस समिति में हर संभाग से एक विधायक को शामिल किया जाएगा।
कडू ने कहा कि राज्य में कम से कम शिक्षा और स्वास्थ्य विभाग में भ्रष्टाचार नहीं होना चाहिए। इसी दौरान प्रदेश के जल संरक्षण मंत्री शंकरराव गडाख ने भी आश्वासन दिया कि औरंगाबाद के जल संरक्षण विभाग के कार्यालय में साल 2017 से 2020 के दौरान फर्जी बिल के आधार पर स्टेशनरी खरीदी मामले की जांच एक महीने में पूरी कर ली जाएगी। इसके बाद दोषियों के खिलाफ उचित कार्रवाई की जाएगी। साल 2008 के मालेगांव बम धमाके के मुकदमे की सुनवाई के दौरान उस समय नया मोड़ आ गया जब प्रकरण से जुड़े एक गवाह ने मुंबई में राष्ट्रीय जांच एजेंसी की विशेष अदालत में दावा किया कि आतंकवाद निरोधक दस्ते ने उसे इस मामले में उत्तर प्रदेश के मौजूदा मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी व राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के चार नेताओं का नाम लेने के लिए धमकाया था। बता दें कि वर्तमान में उगाही से जुड़े कई मामलों का सामना कर रहे पूर्व मुंबई पुलिस आयुक्त परमबीर सिंह तत्कालीन समय में एटीएस के अतिरिक्त आयुक्त पद पर तैनात थे और वे इस मामले की जांच को देख रहे थे। न्यायाधीश के सामने अपनी गवाही के दौरान गवाह ने कोर्ट को बताया कि एटीएस के तत्कालीन वरिष्ठ अधिकारी परमबीर व अन्य अधिकारियों ने उसे इस मामले में उत्तर प्रदेश के मौजूदा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ व आरएसएस के चार नेताओं का नाम लेने के लिए धमकाया था, ताकि इस मामले में इन्हें गलत तरीके से फंसाया जा सके। आरएसएस के नेताओं में एक नाम इंद्रेश कुमार का भी शामिल था। गवाह ने कहा कि उसे एटीएस ने प्रताड़ित भी किया था और अवैध तरीके से एटीएस के कार्यालय में बैठाया गया था। मामले से जुड़े गवाह द्वारा एटीएस पर आरोप लगाने वाले व एटीएस के सामने ऐसा कोई बयान न देने के चलते कोर्ट ने गवाह को होस्टाइल घोषित कर दिया। याद रहे, मालेगांव में 29 सितंबर 2008 को हुए बम धमाके में छह लोगों की मौत भी हुई थी।
सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि कोई बीमाकर्ता पॉलिसी जारी होने के बाद प्रस्ताव फॉर्म में बीमा धारक के बताई गई मौजूदा चिकित्सीय स्थिति का हवाला देकर किसी दावे को खारिज नहीं कर सकता। तो कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने कहा कि जो भी लोग पीएम मोदी के गलत फैसलों के आगे झुक जाते हैं, वही हिंदुत्व का पालन कर रहे हैं। उन्होंने हिंदुत्व को लेकर एक बार फिर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा। वहीं बिहार सरकार में भाजपा के कोटे से मंत्री नीरज सिंह बबलू के एक बयान के बाद जीतन राम मांझी के नीतीश सरकार गिराने की धमकी दी है। इसी बीच कोरोना वायरस के नए स्वरूप ओमिक्रॉन के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंत्रिपरिषद के साथ अहम बैठक कर सकते हैं। आगामी साल में उत्तर प्रदेश व पंजाब में होने वाले विधानसभा चुनाव पर भी मंथन का दौर चल रहा है। उधर रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ ने सेना की महत्वपूर्ण जरूरतों का पूरा करने के लिए स्वदेशी और अत्यधिक ठंड के मौसम के कपड़ों की प्रणाली को पांच भारतीय कंपनियों को सौंप दिया है, जो भारत में ही इन अत्यधिक गर्म कपड़ों का निर्माण करेंगी। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि कोई बीमाकर्ता पॉलिसी जारी होने के बाद प्रस्ताव फॉर्म में बीमाधारक के बताई गई मौजूदा चिकित्सीय स्थिति का हवाला देकर किसी दावे को खारिज नहीं कर सकता। न्यायमूर्ति डी वाई चंद्रचूड़ और न्यायमूर्ति बी वी नागरत्ना की पीठ ने यह भी कहा कि प्रस्तावी का कर्तव्य है कि वह बीमाकर्ता को दी जाने वाली जानकारी में सभी महत्वपूर्ण तथ्यों का खुलासा करे। शीर्ष अदालत ने मनमोहन नंदा द्वारा राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग के एक आदेश के खिलाफ दायर एक अपील पर सुनवाई कर रही थी, जिसमें अमेरिका में हुए चिकित्सा खर्च के लिए दावा करने संबंधी उनके आवेदन को खारिज कर दिया गया था। नंदा ने overseas mediclaim business and holiday policy ले रखी थी, क्योंकि उनका इरादा अमेरिका की यात्रा करने का था। सैन फ्रांसिस्को हवाई अड्डे पर पहुँचने पर उन्हें दिल का दौरा पड़ा और उन्हें एक अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहाँ उनकी एंजियोप्लास्टी की गई। वहीं हृदय वाहिकाओं में रुकावट दूर करने के लिए तीन स्टैंड डाले गए। इसके बाद अपीलकर्ताओं ने बीमाकर्ता से इलाज पर हुआ खर्च मांगा, जिसके बाद में यह कहते हुए खारिज कर दिया गया कि अपीलकर्ता को हाइपरलिपिडीमिया और मधुमेह था, जिसका खुलासा बीमा पॉलिसी खरीदते समय नहीं किया गया था। लेकिन पीठ ने कहा कि अगर बीमा धारक अचानक बीमारी से ग्रस्त हो जाए, जिसे पॉलिसी के तहत स्पष्ट रूप से बाहर नहीं रखा गया है, तो अपीलकर्ता को खर्च की क्षतिपूर्ति करने का बीमाकर्ता का कर्तव्य बन जाता है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने हिंदुत्व को लेकर एक बार फिर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा। राजस्थान की राजधानी जयपुर में कांग्रेस पार्टी कार्यकर्ताओं की बैठक का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि जो भी लोग पीएम मोदी के गलत फैसलों के आगे झुक जाते हैं, वही हिंदुत्व का पालन कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि जो चुनौतियों का सामना करते हैं वे हिंदू होते हैं और जो लोग डर के मारे समस्याओं से भागते हैं वे हिंदुत्व का पालन करते हैं। जो लोग हिंदुत्व की विचारधारा में विश्वास करते हैं वे किसी के सामने झुकते हैं। वे अंग्रेजों के सामने झुकते थे और वे पैसे के सामने झुकते हैं, क्योंकि उनके दिल में कोई सच्चाई नहीं है। इसी क्रम में राहुल ने आगे कहा कि अगर चीन ने भारतीय क्षेत्र पर कब्जा कर लिया होता तो कांग्रेस के प्रधानमंत्री होते तो इस्तीफा दे देते, जबकि आरएसएस के लोग मोदी शासन के तहत चीन द्वारा भारत की सीमाओं के उल्लंघन को छिपाने में लगे हुए हैं। राहुल गांधी ने आरएसएस पर निशाना साधा और आरोप लगाया कि यह समूह नफरत फैला रहा है, जिसका मुकाबला हमें प्यार से करना है। आरएसएस और भाजपा के प्रचार का मुकाबला करने के उद्देश्य से कांग्रेस कार्यकर्ताओं का जयपुर में यह प्रशिक्षण शिविर आयोजित किया गया था। कांग्रेस लगातार यह प्रचारित कर रही है कि देश में कट्टर हिंदुत्व का नया समीकरण बन रहा है, जो हिंदुस्तान के लिए सही नहीं। यह सर्वधर्म समभाव वाला देश है। बिहार में इन दिनों जमकर सियासी खींचतान चल रही है। ताजा मामला पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी और भाजपा के बीच का है। दरअसल बिहार सरकार में भाजपा के कोटे से मंत्री नीरज सिंह बबलू के एक बयान के बाद जीतन राम मांझी ने नीतीश सरकार गिराने की धमकी दे डाली। इसके बाद भाजपा से राज्यसभा सांसद सुशील मोदी डैमेज कंट्रोल में जुट गए।
उन्होंने कहा कि जीतन राम मांझी वरिष्ठ नेता है, इसलिए घटक दलों की ओर से उनके खिलाफ बयानबाजी नहीं की जानी चाहिए। दरअसल बिहार में जीतन राम मांझी की ओर से ब्राह्मण भोज का आयोजन किया गया था। इधर भोज चल रहा था तो दूसरी तरफ भाजपा नेता व नीतीश सरकार में मंत्री नीरज कुमार बबलू ने उन पर बयानबाजी शुरू कर दी। बबलू ने तो यहां तक कह दिया कि जीतन राम मांझी को अब राजनीति में संन्यास लेकर राम नाम जपना चाहिए। उन्होंने कहा कि ऐसा लगता है कि मांझी पर अब उम्र का दुष्प्रभाव हो रहा है। उन्हें समझना चाहिए कि उनका बेटा भी नीतीश सरकार में मंत्री है। नीरज सिंह बबलू के बयान के बाद जीतन राम मांझी की पार्टी हिंदुस्तान आवाम मोर्चा हमलावर हो गई। पार्टी के प्रवक्ता दानिश रिजवान ने कहा कि नीरज सिंह बबलू को समझना चाहिए कि अगर हम अपना समर्थन वापस ले लें तो नीतीश कुमार की सरकार गिर जाएगी और नीरज सिंह बबलू सड़क पर आ जाएंगे। कोरोना वायरस के नए स्वरूप ओमिक्रॉन के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज मंत्रिपरिषद के साथ अहम बैठक कर रहे हैं। बैठक में सभी मंत्री शामिल होंगे। उम्मीद जताई जा रही है कि इस दौरान पीएम आगामी साल में उत्तर प्रदेश और पंजाब में होने वाले विधानसभा चुनाव पर चर्चा करेंगे और ओमिक्रॉन संक्रमण की स्थिति का जायजा लेंगे। इससे पहले भी पीएम मोदी पिछले गुरुवार को भी एक उच्च स्तरीय बैठक कर चुके हैं। इस बैठक में पीएम ने अधिकारियों को अधिक सतर्कता बरतने की सलाह दी थी। पीएम ने अधिकारियों को निर्देश दिए थे कि डेल्टा के मुताबिक तीन गुना ज्यादा संक्रमण वाले ओमिक्रॉन से निपटने के लिए उचित कदम उठाए जाए और जिला व तहसील स्तर पर भी सतर्कता बरती जाए। देश में ओमिक्रॉन बहुत तेजी से फैल रहा है। आलम यह है कि देखते ही देखते यह संक्रमण 21 राज्यों को अपनी चपेट में ले चुका है। मौजूदा समय में देश में 650 से ज्यादा लोग ओमिक्रॉन से संक्रमित है। वहीं दिल्ली व महाराष्ट्र में संक्रमण सबसे ज्यादा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ओमिक्रॉन के मामलों को देखते हुए फ्रंटलाइन वर्कर्स व बुजुर्गों के लिए प्रिकॉशन डोज की घोषणा की है। यह प्रिकॉशन डोज 10 जनवरी से लगाना शुरू होगी। वहीं 15 से 18 वर्ष तक के किशोरों के लिए भी वैक्सीन को मंजूरी दे दी गई है।
रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ ने सेना की महत्वपूर्ण जरूरतों को पूरा करने के लिए स्वदेशी और अत्यधिक ठंड के मौसम के कपड़ों की प्रणाली को पांच भारतीय कंपनी को सौंप दिया है, जो भारत में ही इन अत्यधिक गर्म कपड़ों का निर्माण करेगी। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के अध्यक्ष डॉक्टर जी सतीश रेड्डी ने राष्ट्रीय राजधानी में इस तकनीक को कंपनियों को सौंपा है। उन्होंने कहा कि हमारी सेना के जवान ग्लेशियर और हिमालय की चोटियों में अपने निरंतर बर्फ में देश की सेवा करते हैं और ऐसे में उनको ज्यादा गर्म कपड़ों की जरूरत होती है। वहीं इस स्वदेशी तकनीक से भारतीय सेना को काफी फायदा होगा। भारतीय सेना ऊंचाई वाले क्षेत्रों में तैनात सैनिकों के लिए अत्याधिक ठंडे मौसम के कपड़े और कई विशेष वस्त्र और पर्वतारोहण उपकरण वस्तुओं का आयात करती रही है। डीआरडीओ के मुताबिक तीन स्तरीय अत्याधिक ठंड के मौसम के कपड़े प्रणाली को प्लस पंद्रह डिग्री और माइनस पचास डिग्री सेल्सियस के बीच थर्मल इंसुलेशन प्रदान करने के लिए डिजाइन किया गया है।
मतलब माइनस पचास डिग्री पर भी शरीर का तापमान सही रहेगा और गर्माहट रहेगी। इस तकनीक में सांस, गर्मी और पानी की कमी और पसीने को तेजी से सोखने से संबंधित शारीरिक क्रियाओं सहित पर्याप्त सांस लेने की क्षमता और उन्नत इंसुलेशन के साथ साथ अधिक ऊंचाई वाले संचालन के लिए वाटरप्रूफ और गर्मी प्रूफ विशेषताएं उपलब्ध कराने की सुविधाएं शामिल है।
एक चीनी टेक कंपनी को आखिरकार लिंगभेद के एक मामले में झुकना पड़ा है। अपने खिलाफ दायर एक मुकदमे के निपटारे के लिए वह 750 करोड़ रुपए का मुआवजा देने पर सहमत हो गई है। तो गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई से एक मामले में पूछताछ की जा सकती है। जी हां, कैलिफोर्निया के एक संघीय न्यायाधीश ने इसे हरी झंडी दे दी है। वहीं सिंगापुर में भारतीय मूल के एक व्यक्ति को दुर्व्यवहार के तीन आरोपों और शराब पीकर सार्वजनिक स्थान पर लोगों को परेशान करने के आरोप में पांच हफ्तों की कैद की सजा सुनाई गई है। इसी बीच नासा और अन्य अंतरिक्ष एजेंसियों ने जोर देकर कहा कि पृथ्वी से परे जीवन की मौजूदगी संभव है। उनके इस बयान को एलियन से जोड़कर देखा जा रहा है। वहीं ब्रिटिश एयरवेज का एक विमान हादसे का शिकार होने से बचा। उड़ान भर रहे विमान पर एक बर्फ का टुकड़ा गिरा और उसकी विंड स्क्रीन टूट गई। हालांकि विमान सुरक्षित उतर गया। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
चीनी टेक दिग्गज टेसेंट के मालिकाना हक वाली रायट गेम्स को आखिरकार लिंगभेद के एक मामले में झुकना पड़ा और अब वह अपने खिलाफ दायर एक मुकदमे के निपटारे के लिए 750 करोड़ रुपए का मुआवजा देने पर सहमत हो गई है। यह मामला 2000 महिलाओं से जुड़ा था। वर्तमान और पूर्व महिला कर्मचारियों ने कंपनी के खिलाफ 2018 में मुकदमा दायर किया था। पहले महज 75 करोड़ रुपए में ही मामले को रफा दफा किया जा रहा था, लेकिन कैलिफोर्निया की दो कर्मचारी एजेंसियों ने दखल दिया और न सिर्फ समझौते को रुकवा दिया, बल्कि महिलाओं को उचित मुआवजा देने के लिए कानूनी लड़ाई भी लड़ी। अतः उनकी जीत हुई। फैसले के अनुसार वीडियो गेम निर्माता रायट गेम्स नवंबर 2014 से अब तक काम करने वाली महिला कर्मचारियों को मुआवजे के रूप में 8 करोड़ डॉलर यानी करीब 600 करोड़ रुपए और अटॉर्नी की फीस समेत अन्य खर्चों के लिए 2 करोड़ डॉलर यानी करीब 150 करोड़ रुपए का भुगतान करने होंगे। इसके अलावा कंपनी एक विविधता व समावेशी कार्यक्रम में पैसा लगाने को भी तैयार हो गई है। कैलिफोर्निया में निष्पक्ष रोजगार व आवास विभाग के निदेशक केविन किश के मुताबिक लॉस एंजलिस सुपीरियर कोर्ट द्वारा समझौते पर मुहर लगने के बाद यह गेमिंग जगत समेत तमाम उद्योगों को समान वेतन और कार्यस्थल को लिंगभेद से मुक्त कराने का सख्त संदेश देगा। गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई से एक निजता के मुकदमे के तहत पूछताछ की जा सकती है। वादी द्वारा दायर किए गए मुकदमे पर सुनवाई करते हुए कैलिफोर्निया के एक संघीय न्यायाधीश ने यह फैसला सुनाया है। वादी ने इंटरनेट के इस्तेमाल को अवैध रूप से ट्रैक करने का आरोप लगाया है। इस मामले को लेकर जज गूगल सीईओ सुंदर पिचाई से दो घंटे तक पूछताछ कर सकते हैं। जून 2020 में दायर मुकदमे में उपयोगकर्ताओं ने गूगल पर इंटरनेट के इस्तेमाल को ट्रैक करके उनकी गोपनीयता पर अवैध रूप से आक्रमण करने का आरोप लगाया, जबकि गूगल क्रोम ब्राउज़र निजी मोड में सेट किए गए थे। वादी का कहना है कि सुंदर पिचाई को क्रोमा ब्राउज़र और प्राइवेसी से संबंधित चीज़ों का काफ़ी ज्ञान है। दूसरी तरफ़ गूगल का कहना है कि वादी के आरोप अनुचित है। हम इस मामले में उनके दावों का जोरदार विरोध करते हैं। हमने उनके कई अनुरोधों के लिए सहयोग किया है। हम अपने पक्ष का सख्ती से बचाव करेंगे। 2019 में पिचाई को चेतावनी दी गई थी कि कंपनी के गुप्त ब्राउजिंग मोड को निजी रूप में वर्णित करना समस्याग्रस्त था। दोनों पक्षों को सुनने के बाद कैलिफ़ोर्निया की अदालत ने अपने आदेश में कहा कि गूगल की तरफ़ से पहले यह कहते हुए स्पष्ट किया गया है कि गुप्त केवल डेटा को इंटरनेट का इस्तेमाल करने वाले डिवाइस में सेव करने से रोकता है, इसलिए इस प्रक्रिया को आगे बढ़ने के लिए अब पूछताछ अपरिहार्य हो गया है। सिंगापुर में भारतीय मूल के पैंसठ वर्षीय शख्स मूर्ति नागप्पन को दुर्व्यवहार के तीन आरोपों और शराब पीकर सार्वजनिक स्थान पर लोगों को परेशान करने का जुर्म स्वीकार करने के बाद पाँच हफ्तों की कैद की सजा सुनाई गई है। मूर्ति नागप्पन इस साल 28 मार्च को लिटिल इंडिया में टेका मार्केट के पास एक बस में नशे की हालत में चढ़ा। उसने अपना मास्क सही तरीके से नहीं पहन रखा था। जब चालक ने उसे सही तरीके से मास्क पहनने को कहा तो मूर्ति नाराज़ हो गया और अपशब्द कहे। सरकारी लोक अभियोजन अधिकारी ने बताया कि पुलिस को 15 मिनट बाद सूचना दी गई। मूर्ति पर पिछले महीने 738 डॉलर का जुर्माना लगाया गया। मूर्ति नागप्पन के खिलाफ यह कोई पहला मामला नहीं है। इसके पहले भी उसे इसी तरह की एक घटनाओं में दोषी पाया था। इसी साल एक अन्य घटना में उसने शराब के नशे में एक पुलिस अधिकारी और एक बस चालक को अपशब्द कहे थे। तब भी उसके खिलाफ कार्रवाई हुई थी, लेकिन उसमें कोई सुधार नहीं हुआ। दो माह बाद 29 मई को मूर्ति टेका मार्केट के पास फिर नशे की हालत में मिला। उसने वहाँ से गुजर रहे लोगों को अपशब्द कहे। इस आचरण को देखते हुए अदालत ने मूर्ति को अब पाँच हफ्तों की कैद की सजा सुनाई है। सजा सुनाए जाने के तुरंत बाद उसे गिरफ़्तार कर लिया गया। अभी तक कोई सबूत नहीं मिला है, पर नासा और अन्य अंतरिक्ष एजेंसियों ने ज़ोर देकर कहा कि यह संभव है कि पृथ्वी से परे जीवन मौजूद है। पिछले हफ़्ते क्रिसमस पर दुनिया की सबसे शक्तिशाली अंतरिक्ष दूरबीन जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप को कक्षा में प्रक्षेपित किया था। इसका मकसद इसी तथ्य की पुष्टि करना है। माना जा रहा है कि यह दूरबीन जल्द ही ब्रह्मांड के रहस्यों को उजागर करने के लिए काम करना शुरू कर देगा। इसमें ग्रहों से लेकर सितारों व नेबुला से लेकर आकाशगंगाओं और उससे आगे भी ब्रह्मांडों का अवलोकन किया जाएगा। यह हमारे ब्रह्मांड के इतिहास में हर चरण का अध्ययन करेगा, जिसमें बिग बैंग के बाद पहली चमकदार चमक से लेकर पृथ्वी जैसे ग्रहों पर जीवन का समर्थन करने में सक्षम और प्रणालियों में सौर प्रणालियों के निर्माण से लेकर हमारे अपने सौर मंडल के विकास तक शामिल है। इसे एलियंस के जीवन के अस्तित्व से भी जोड़कर देखा जा रहा है।
हाल ही के रिपोर्टों के अनुसार नासा ने पहले से ही इस अंतर को पाटने के लिए कदम उठाए हैं। नासा 24 धर्मशास्त्रियों की मदद ले रहा है ताकि यह निर्धारित किया जा सके कि दुनिया भर के विभिन्न धर्म के लोग एलियंस के संपर्क में कैसे आएंगे। कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के एक ब्रिटिश धर्मशास्त्री उन 24 धर्मशास्त्रियों में से एक है। उनका मानना है कि हमारी धार्मिक परंपराएं और मान्यताएं काफी पुष्ट है और शोधों का ही नतीजा है, इसलिए धर्म और विज्ञान के मिलन से चमत्कार की उम्मीद की जा सकती है। हवा में हजारों फीट की ऊंचाई पर उड़ रहे विमान के साथ अनहोनी होने से बच गई। ब्रिटिश एयरवेज का एक विमान हवा में उड़ रहा था, तब विमान पर एक बर्फ का टुकड़ा गिरा और टुकड़े के टकराने से उसकी विंड स्क्रीन टूट गई और उसमें बैठे यात्री बाल बाल बच गए और विमान सैन जोस में सुरक्षित उतर गया। खबरों की माने तो बोइंग 777 विमान 35,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ रहा था। क्रिसमस के दिन लंदन के गैटविक से कोस्टा रिका से सैन जोस की यात्रा के दौरान यह दुर्घटना हुई। बर्फ के टुकड़े 2 इंच मोटी विंडस्क्रीन को पूरी तरह से तोड़ दिया। हालांकि यह विंडस्क्रीन अत्यधिक बल का सामना करने के लिए बनाई गई है और बुलेट प्रूफ ग्लास के समान है। विमान के साथ हुए हादसे से देरी होने के चलते लगभग 200 यात्री जो क्रिसमस की पूर्व संध्या पर लंदन में वापस आने वाले थे, समय पर अपने घर नहीं पहुंच सके। विशेषज्ञों की माने तो ऐसी घटना को 10 लाख में एक बार होती है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 23 दिसंबर की शाम को फ्लाइट सैन जोस से गैटविक को रवाना होने वाली थी, लेकिन विंडस्क्रीन की मरम्मत में लगने वाले वक्त की वजह से यात्रियों को पहुंचने में कम से कम 50 घंटे की देरी हुई और उन्हें लंदन को प्रस्थान करना पड़ा। इसकी वजह से यात्रियों को खासा परेशानी झेलनी पड़ी।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।